Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना रनौत की फिल्म थलाइवी रिलीज हो चुकी है। इस फिल्म को दर्शकों का प्यार मिल रहा है। ये फिल्म तमिलनाडु की पूर्व सी एम जे जयललिता के जीवन पर बनी है। फिल्म को मिल रही तारीफों के बीच जयललिता की पार्टी आलोचना भी कर रही है। ए आई ए डी एम के नेता डी जयाकुमार ने फिल्म के कुछ सीन डिलीट करने की मांग की है। दूसरी तरफ बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना रनौत ने राजनीति में भी जाने का इशारा किया है। दरअसल कंगना रनौत फिल्म थलाइवी को लेकर खूब सुर्खियां बटोर रही हैं। फिल्म में कंगना रनौत ने सिनेमा और राजनीति में बड़ा नाम रही तमिलनाडु की दिवंगत सी एम जयललिता का किरदार निभाया है। इसी बीच कंगना रनौत ने राजनीति में जाने का इरादा भी जाहिर किया है। कंगना ने सीधे तौर पर तो राजनीति में एंट्री की बात नहीं कही, उसके रिएक्शन से अनुमान लगाया जा रहा है कि वो राजनीति में जा सकती हैं। थलाइवी की रिलीज से पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया था। इस दौरान कंगना रनौत से राजनीति में एंट्री से जुड़ा सवाल पूछा गया। जवाब में कंगना ने कहा, वो एक नेशनलिस्ट हैं, देश के बारे में बात करती हैं, इसीलिए नहीं कि वो एक राजनेता है, इसीलिए कि वो देश की नागरिक हैं। जहां तक राजनीति में आने की बात है तो एक अभिनेत्री के रूप में वो खुश हैं। अगर आने वाले कल में लोग उन्हें पसंद और सपोर्ट करेंगे तो यकीनन वो राजनीति में जाना पसंद करेंगी। कंगना रनौत के मुताबिक उनकी फिल्म थलाइवी में दिखाया गया है कि जिस व्यक्ति के बारे में लोगों ने सोचा कि वो कभी भी राजनेता नहीं होगा, एक अस्थिर राज्य की देखभाल नहीं कर पाएगा, उस शख्स ने न केवल सी एम बनने तक का सफर तय किया, कई चुनाव भी जीते। राजनीति में उनके गुरु एम जी आर ने हमेशा उनका समर्थन किया। ये फिल्म दिखाती है कि कैसे पुरुष भी एक महिला को जीवन में आगे बढ़ने में मदद करते हैं। वहीं आपको बताते चले कि कंगना रनौत अक्सर Social Media पर कही गई अपनी बातों को लेकर विवादों में रहती हैं। सुशांत सिंह राजपूत केस में भी कंगना रनौत ने महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ कई बयान दिए थे। इसके चलते उन्हें मुश्किलों का सामना करना पड़ा था। इस रिपोर्ट में इतना ही। इसी तरह की दूसरी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ।
Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।